आज पहले एक बार डिस्क्राइब करते हैं कि हम लोग करने क्या वाले हैं। आज एक important function fraction part of x एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है। जैसा कि हम लोग मॉडुलस, ग्रेटेस्ट इंटीजर इनके पार्ट बना चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं, इनके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आज एक important function fraction part of x जो यहाँ पे लिया गया है, कैसे इसके इसमें वैल्यू इवेल्युएट करेंगे, ग्राफ कैसे बनेगा, प्रॉपर्टीज क्या होंगी और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की कहाँ कहाँ पर कैलकुलस में इसका इंपॉर्टेंस है, सारी बातों को हम लोग डिस्क्राइब करेंगे। इस पूरे सेशन में परफेक्ट पूरा पूरा कॉन्सेप्ट हम लोग देंगे। आपको पता ही होगा कि मॉडुलस फंक्शन और ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का अगर हमने हमारा सेशन लिया होगा तो आपने देखा होगा कि वहां पर अगर लास्ट तक गए होंगे तो मुझे लगता है कि एकदम क्लियर होगा, रत्ती भर भी डाउट नहीं रहा होगा। तो ऐसे ही हम लोग इस Fraction Part of X में जो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं उसको देखेंगे। चलिए पूरा पूरा देखते हैं कि इंटीजर वैल्यू पर, पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू पर, निगेटिव इंटीजर वैल्यू पर, फ्रैक्शन वैल्यू पर कैसे ये वर्क करता है। यहाँ पे हमने टेबल ली है, इंटीजर को दो पार्ट में डिवाइड किया है, positive integer, negative integer, positive fraction. जैसे कि यहाँ पे वैल्यू ली, जो फ्रैक्शन वैल्यूज होती हैं जैसे 1.5, 3.9, या निगेटिव में फ्रैक्शन वैल्यू ली, इरेशनल वैल्यूज ली हैं, इनको कैसे कैलकुलेट करेंगे पहले एक फॉर्मूला देख लेते हैं। एक फॉर्मूला यहाँ पे हम साइड में देख रहे हैं, ध्यान दें, उसको हमने टेबल पे अप्लाई करेंगे। ये सारी वैल्यूज हम आपके सामने कैलकुलेट करेंगे जिससे कि आप सहज तरीके से आसानी से हमारे साथ साथ कैलकुलेट कर पाएं। तो Fraction Part of X का फॉर्मूला है कि Fraction Part of X, इस करली ब्रैकेट को वहां पर अगर ऐसे लिखा गया है तो लिखेगा कि ये ब्रैकेट जो है, आप ध्यान दें कि इतनी बात, हर बात को हम लोग इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि हर एक बात इस वीडियो में कंप्लीट सारी नॉलेज आपको हो। तो अगर ऐसे लिखा गया है तो यहां लिखेगा it is fraction part of x। यहां ध्यान दें, ऐसे लिख देता है, मतलब इस फंक्शन के बारे में डिस्क्राइब करेगा, क्योंकि ब्रैकेट आपको करली ब्रैकेट पता ही होगा कि सेट के लिए भी यूज करते हैं और Fraction Part of X के लिए यूज करते हैं। तो एम्बिग्यूटी ना हो, कोई कंफ्यूजन ना हो, तो ये इस ब्रैकेट के बारे में जरूर बताएगा। अब देखो Fraction Part of X बराबर होता है x minus greatest integer x। एक सिंपल सी बात अगर आप ध्यान दें, एक फॉर्मूला तो स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको मिल गया, यहां पर ये x है, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर x है। कोई भी नंबर अगर आपको जानकारी ना हो तो यहां ध्यान दें, नंबर कोई भी रियल नंबर अगर आपको कंसीडर करते हैं तो दो बातों पर निर्भर करता है, इंटीजर वैल्यू और प्लस फ्रैक्शन वैल्यू। जैसे कि 3.5 की बात करें तो 3 प्लस 0.5 से मिलकर बना हुआ है। अगर आप 1 की बात करें तो 1 प्लस 0 से मिलके बना हुआ है। अगर 2.99 की बात करें, इस बात को ध्यान देना, इसी से सब कुछ निकल के आए, 2 प्लस 0.99 मिलके बना। तो ये पार्ट हमारे इंटीजर हैं और ये पार्ट हमारे क्या है, फ्रैक्शन है। अब जैसे हमने निगेटिव में लिया -1.7, तो यहां पर बहुत ध्यान दें, इस बात को बिल्कुल ध्यान दें, पूरे वीडियो की जान है ये। तो आप क्या करेंगे, -1, देखिए आप जो करने वाले वो एक बार करते हैं हम गलती, -1 प्लस 0.7, मगर आप देखिए -1 में अगर 0.7 ऐड कर देंगे तो ये -1.7 ना आके -0.3 आ जाएगा। क्या आ जाएगा, -0.3 आ जाएगा। तो देखो ये चीज़ गलत हो गई, यानी कि -1.7 को -2 प्लस 0.3 लिखेंगे। अब एक बार ऐड करिए, -2 प्लस 0.3 को ऐड करिए तो -1.7 आ जाएगा। बस यहीं पे खेल है, इस बात को जरूर नोट करें। जैसे 2.99 है तो 2 प्लस 0.99, और यहाँ पर -1.7 तो -2 प्लस 0.3, तो -1.7 में इंटीजर पार्ट कितना हुआ, -2। तो कभी भी आपको पता होगा इंटीजर पार्ट यानी ग्रेटेस्ट इंटीजर -1.7 निकालते थे तो -1 नहीं आता था, मेरी बात को अगर ध्यान दें तो -2 आता था, और 0.3 इसमें फ्रैक्शन है। अगर आप जैसे यहाँ पर अगर देख लें, हम थोड़ी सी टेबल को इधर उधर कर रहे हैं, नीचे का स्पेस ले रहे हैं। अब आप ध्यान दें 2.3 को अगर लिखने जा रहे हैं तो रियल में इस नंबर को लिखने के लिए आपको -3 प्लस 0.7 लेना पड़ेगा। अगर आपके पास पेन कॉपी है, आप ऐड करिए -3 प्लस 0.7 तो आपको -2.3 मिलेगा। इसका मतलब इसका इंटीजर पार्ट -3 है और इसका फ्रैक्शन 0.7 है। तो ये नंबर क्या हुआ x, ये नंबर क्या हुआ x, और ये इंटीजर पार्ट है यानी इंटीजर पार्ट of x, और ये फ्रैक्शन है तो Fraction Part of x, यानी कि कोई भी नंबर इंटीजर और फ्रैक्शन से मिलकर बना हुआ, तो Fraction Part of x निकालें तो x में से क्या घटा दें, इंटीजर पार्ट घटा दें। तो ये जो हमने फार्मूला बताया था, फार्मूला यहां से निकल गया है। अगर आपको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हो, वीडियो को आप रिवाइंड करिए, इतने स्टेप को समझ लीजिए, जान है हमारी। और भाई कैलकुलस अगर आप पढ़ने की चाहत रखते हैं तो अगर आप इन फंक्शंस के बारे में आपको नहीं पता है तो भूल जाइए, भूल जाइए आप। बाकी आपकी इच्छा है आप आगे इस वीडियो के आगे बढ़ना चाहते हैं या नहीं बढ़ना चाहते। चलिए देखते हैं हम लोग। देखिए 1 का फ्रैक्शन निकालेंगे तो फार्मूला जैसे 0 आया, पर आप चलो फार्मूला लगा के देखते हैं। तो हमने बताया कि Fraction Part अब x बराबर x minus greatest integer x, बिल्कुल इतना से हम लोग देखेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। 1 का फ्रैक्शन निकालना है तो देखो 1 का फ्रैक्शन निकालना है तो x की वैल्यू कितनी हुई 1, और यहां पर भी 1 रख देंगे। और 1 का इंटीजर कितना है 1, तो 1 माइनस 1 तो 0। तो यही बात सिमिलरली 2 और 3 या किसी भी पॉजिटिव इंटीजर में अप्लाई कर सकते हैं। तो पॉजिटिव इंटीजर कहने के बाद एक फार्मूला निकल के आया कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर होगा तो उसका फ्रैक्शन क्या होगा, जीरो। क्या निकल गया कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हुआ तो उसका फ्रैक्शन क्या होगा, जीरो, क्योंकि 1 2 3 4 5 इनमें फ्रैक्शन है ही नहीं, तभी तो इंटीजर हुए। ऐसी -1 -2 -3 में भी आप अगर कैलकुलेट करोगे तो -3 का फ्रैक्शन कैलकुलेट किया, -3 माइनस ग्रेटेस्ट -3, तो -3 और इंटीजर पार्ट ऑफ -3 भी -3 माइनस माइनस क्या प्लस हो गया, तो क्या मिला, जीरो। तो आपने ये देख सीख लिया कि इंटीजर का फ्रैक्शन क्या मिलता है हमेशा, जीरो। कभी भी इंटीजर का फ्रैक्शन निकालेंगे, इंटीजर तभी बना है कि जब उसका फ्रैक्शन जीरो है। अगर फ्रैक्शन उसमें है तो वो इंटीजर होगा ही नहीं, वो रैशनल नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो इतनी बात इस टेबल को कंप्लीट हमने कर लिया कि कोई भी इंटीजर हो, कोई भी इंटीजर हो, चाहे वो जीरो क्यों ना हो, उसका फ्रैक्शन क्या होगा, जीरो। बिल्कुल इतना सीखेंगे। अब देखो हम लोग आ गए इन वैल्यूज पर जो पॉजिटिव फ्रैक्शन मानते हैं, जैसे 0.3, 0.7, 1.99, 2.3, कुछ भी आपको 10.30, कोई भी वैल्यू आपको डालनी हो तो हम सपोज 3.9 का निकालते हैं। क्या निकालते हैं, 3.9। तो बताया था कि 3.9 का निकालेंगे तो इस फार्मूले को अप्लाई करेंगे हम लोग, जो यहाँ लिखा है ये फार्मूला यहाँ पे लिखा है, जो भी निकाल रहे थे, यानी 3.9 को किससे, उसके इंटीजर से घटा देंगे। तो यहाँ पे ध्यान दें कि 3.9 से उसका इंटीजर घटाएंगे तो कितना है इसका, भाई देखो अगर आपको इंटीजर पार्ट निकालना नहीं आता तो बिल्कुल आप बने रहिए, आपको समझ में आएगा कि 3.9 का इंटीजर पार्ट 3 है, तो 3.9 से 3 घटेगा तो 0.9 आ गया, यानी कि 3.9 में फ्रैक्शन कितना आया, 0.9। 1.5 में फ्रैक्शन कितना आएगा, 0.5। 0.1 में फ्रैक्शन कितना आएगा, तो फ्रैक्शन ही है 0.1। ठीक है, तो पॉजिटिव फ्रैक्शन जैसे कि अगर आप फटाफट 1.02 का फ्रैक्शन निकालें तो शायद आप परफेक्ट हो गए होंगे 0.02। ठीक है, 10.9 का फ्रैक्शन निकालें तो 0.9। आप टैली कर लीजिए, सीख गए होंगे। ज़्यादा अगर कुछ आपको दिक्कत लगे तो ये फार्मूला आप अप्लाई करिए, ज़्यादा अगर आप प्रैक्टिस करेंगे, बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको फिर ईजिली आ जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान दें आप, जैसे कि हम इसको निकालते हैं इस वैल्यू को -3.9 का, तो हम लोग फार्मूला लगाएंगे, जिसका भी फ्रैक्शन निकाल लें उस नंबर को, यानी कि -3.9 को उसके इंटीजर वैल्यू से हमें घटाना है। तो उस नंबर को -3.9 को उसकी इंटीजर वैल्यू, तो -3.9 की इंटीजर वैल्यू -4 है। क्या है? अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले वीडियो को अपलोड किया गया उसको आप देख लें। तो 4 से -3.9 घटाएंगे तो आपको पता है 0.1 आ गया। क्या आ गया? 0.1।
ऐसे यहाँ निकाल सकते हैं अगर आपको दिक्कत है। 0.01 को आप इसके इंटीजर पार्ट से घटा दीजिए, तो 0.01 को इंटीजर इसका पार्ट -1 आएगा, तो माइनस माइनस 1, तो 1 माइनस 0.1 that is 0.9। तो इसमें फ्रैक्शन कितना है 0.9। तो इस तरीके से निगेटिव वैल्यूज़ का, निगेटिव Factions वैल्यूज़ का भी निकाल सकते हैं, पॉजिटिव वैल्यूज़ का निकाल सकते हैं। इरेशनल नंबर जैसे हैं तो आपको पता है इरेशनल नंबर यहाँ पर मान लेते हैं 1.414, तो आपको पता है 0.414 आ जाएगा। तो जैसे हम लोग फ्रैक्शन वैल्यूज, डेसिमल वैल्यूज का निकालते हैं वैसे यहाँ निकाल सकते हैं। इस टेबल से हमने क्लियर किया कोई भी न्यूमेरिक मतलब नंबर में कोई वैल्यू हो, चाहे वो इंटीजर हो, चाहे नेचुरल नंबर हो, चाहे रियल नंबर हो, इरेशनल रैशनल, किसी भी तरीके की वैल्यू को आप परफेक्टली Fraction Part इवैल्यूएट कर सकते हैं। आगे देखते हैं कि Fraction Part of X का ग्राफ कैसे बनेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, उनको देखेंगे। लिमिट में भी क्वेश्चंस आते हैं, उनको देखेंगे। बने रहिए लास्ट तक। चलिए ग्राफिकली अप्रोच भी देख लेते हैं। पूरा पूरा अपना तैयार है, अभी हमने ग्राफ यहाँ ड्रॉ नहीं किया है, अपना पूरा प्लेटफॉर्म तैयार है in that sense Cartesian plane या जहां पर हम लोग ग्राफ ड्रॉ करते हैं। टेबल भी तैयार है, बस केवल आपके सामने ग्राफ ड्रॉ करना है और आपको बताना है कि किस तरीके से एक्सप्लेन करें। बस बने रहिए, थोड़ा हर बात पे ध्यान रखिए। देखिए ये X एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, आप जैसा जानते हैं। यहाँ पर हमने स्पेसिंग करके रखी है एक एक इंटीजर की, और यहाँ पर भी y की वैल्यू को हम y axis पे लेते हैं, x की वैल्यू पे X axis पे लेते हैं, और ये डॉटेड लाइन हमने बनाई है, एक रीजन है, ठीक है, X के समांतर और 1 यूनिट डिस्टेंस पर। यहाँ पर अगर फार्मूला अगर आप भूल गए हो तो formula fraction part of x को इवेल्युएट कर रहे हैं, x minus greatest integer x। यहाँ पर देखिए x की वैल्यूज हमने रैंडमली ले ली है 0, 0.1, 0.5, 0.9। ये वैल्यू जो ली गई हैं ये ऐसे रैंडमली ली गई हैं, आप कोई भी और चुनाव कर सकते हैं। केवल हम आपको इन वैल्यूज के सहारे ग्राफ का एक हाईलाइट देंगे जिससे कि हम ग्राफ रफली ड्रॉ कर सकें। तो देखो 0 जब भी डालते हैं, हमने बताया था कि इंटीजर डालने पर इंटीजर आता है, तो x और y कहने का मतलब देखो यहाँ पर अगर आप बिल्कुल इनिशियल लेवल पे हैं, इस वैल्यू को यहाँ 0 डाला तो 0 डालने पर y बताया था कि इंटीजर वैल्यू पर हमेशा y क्या आएगा 0, तो ये पॉइंट हमें मिल गया 0, 0। तो 0, 0 देखो प्लॉट करेंगे तो यहाँ पर होगा, ठीक है। अब 0.1 डाला तो 0.1 में इंटीजर है ही नहीं, फ्रैक्शन है, तो उसका भी Fraction Part वही आएगा, तो दोनों वैल्यू बराबर हैं। तो थोड़ा सा बढ़े, जब x और y बराबर होता तो y x बराबर x line के अबाउट बढ़ते हैं, थोड़ा सा और आगे बढ़े क्योंकि x भी बढ़ गया y भी बढ़ गया। देखो 0.5 डालने पर 0.5 ये भी y equal to x के अबाउट आ रहा है, थोड़ा सा x बढ़ा और थोड़ा सा y बढ़ा, तो x यहाँ पर बढ़ा और y भी यहाँ बढ़ा, थोड़ा सा यहाँ पे आ गया, ठीक है। पॉइंट को ध्यान रखते जाइए। 0.9 डालने पर 0.9 यानी कि 1 के करीब पहुंचे तो x y, देखो x आया बढ़ते बढ़ते यहाँ पे आ गया और y भी बढ़ते बढ़ते आ गया। अब दोनों को मिलाएंगे तो हम लोग यहाँ पहुंचे, करीब यहाँ पहुंचे, ठीक है।
अब जैसे ही 1 डाला क्या आ गया y 0, यानी x को 1 डाला था तो y ऊपर ना पहुंच के कहां आ गया, y 1 ऐसे ऐसे पहुंचना थे 1 पे, पर पहुंच आ गया, तो जैसे ही जा रहा था पहुंच के यहां आ गया, तो यहां पे आ गया। अब ये लाइन ऐसे बढ़ रही थी, बढ़ रही थी, सीधे बढ़ती जा रही थी और ऐसे कट करके तुरंत यहां पे कट पॉइंट हुआ और कट करके कहां आ गई, 0 पे आ गई। ठीक है, अब देखो 1 से लेके 2 तक की वैल्यू को डाला गया, तो 1 से लेके 2 तक की वैल्यू के लिए 1.1 का 0.1 फिर से बढ़ना शुरू हुआ, 1.2 का 0.2 फिर से बढ़ना शुरू हुआ और 1.9 का 0.9, यानी कि जैसे ये वैल्यूज बढ़ी थी उसी तरीके से ये वैल्यूज देखो बढ़ रही हैं। यहां से देखिए, यहां ध्यान दीजिए, 1 से लेके 2 तक वैसी वैल्यू बढ़ना शुरू हुई, तो 1 से लेके 2 तक जाएंगे, y वैसा ही बढ़ना शुरू हुआ, बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा, और जैसे ही आपने 2 डाला क्या हुआ, y की वैल्यू क्या हो गई, 0। फिर वैल्यू 2 ना होके क्या हो गई, 1 ना होके 0 हो गई, तो यहाँ पे फिर कट हुआ और वैल्यू फिर यहाँ, फिर ऐसे ही सिमिलरली आगे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और y equals to x की तरह ये फॉलो करेगा यहाँ पर और कट करके फिर ये आ जाएगा और ये ऐसे रिपीट होता जाएगा। इधर भी आप ऐसी वैल्यू रखेंगे निगेटिव में तो ये जाएगा, तो ये ग्राफ यहाँ पे कट पॉइंट मिलते रहेंगे, ये दिखाया जा रहा है कि यहाँ पे कट पॉइंट है, ब्रेक पॉइंट है। ठीक है, ये आपका ग्राफ था। ऑब्जर्व करिए, खुद पेन और पेपर उठाइए, रफली ग्राफ ड्रॉ करने की कोशिश करें, इससे बहुत सारे फायदे हैं, बट ये आप पर तय करता है कि आप कितना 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 इंटरेस्ट रखते हैं। आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंसीडर करेंगे क्योंकि बताया है कि क्वेश्चंस कहाँ कहाँ और किस तरीके से बन सकते हैं। विदाउट इनके डिस्कशन ये टॉपिक पूरा कंप्लीट नहीं होगा और बहुत मजेदार क्वेश्चंस आते हैं इस पर। चलिए देखते हैं। सबसे पहला कंसीडर कर रहे हैं क्वेश्चंस जो लिमिट में आया हुआ है। ऐसे लिमिट में बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। अगर आप पुराने एडिशन की बुक्स देते हैं तो वहां पर कैलकुलस का एक्सटेंशन नहीं हुआ, ऐसे क्वेश्चंस बहुत कम आते हैं। तो एडवाइस किया जाता है कि अगर आप कैलकुलस का पार्ट कभी भी पढ़ रहे हैं तो नई बुक, रिसेंट बुक पर जरूर पढ़ें, क्योंकि कैलकुलस में फंक्शनैलिटी का एक्सटेंशन बहुत आया है। अब नई बुक्स आप लेंगे या नया मटेरियल लेंगे तो वहां पर modulus, greatest integer, fraction part of x, signum functions, जो भी अभी ट्रेंड में जो फंक्शंस हैं वो उन पर क्वेश्चंस बहुत आए हैं। तो अब एडवाइस करते हैं कि भाई कैलकुलस नई किताब से पढ़ो, बाकी चीज़ें आप हो सकता है कि पुराने एडिशन से पढ़ सकते हैं। तो एक क्वेश्चन हमने लिया है, limit x tends to 3 fraction part of x। थोड़ा सा लिमिट का हम कॉन्सेप्ट बता देते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो फिर बता देते हैं, और डीप में पढ़ना हो तो लिमिट के एक्सक्लूसिव वीडियोस हमने यहाँ पे अपलोड किए हैं, आप जाके उनको देख सकते हैं। Limit x tends to a f x, जब भी लिमिट लगाते हैं तो ये मान चलते हैं कि लिमिट एक्स X की वैल्यू अभी a नहीं है, a होने वाली है। तो दो पॉसिबिलिटी है, LHL यानी लेफ्ट हैंड लिमिट और RHL right hand limit. जब भी लेफ्ट हैंड लिमिट लगाएंगे तो हम एक वेरिएबल ले लेते हैं, positive variable, h tends to 0 f of, देखो लेफ्ट का मतलब a से छोटा, तो f a से छोटा, f a से कुछ घटा दिया तो f of a minus h रखेंगे। A मतलब जिस पर लिमिट लगी है, जैसे यहाँ पर a कितना है 3, ठीक है। तो अब देखो हम आगे इसके साथ पहले ही बढ़ते जाते हैं, ये लेफ्ट LHL कैसे लिखेंगे वो ध्यान दें। Limit h tends to 0, function में a minus h डाला गया तो फंक्शन ये है, तो फंक्शन में x की जगह a मतलब कितना 3 और 3 माइनस h डाल देंगे, ठीक है। अब RHL उधर देखते रहें तो यहां पर सिमिलरली ऐसे करेंगे, limit h tends to 0 function में 3 प्लस h कर देंगे। H के बारे में बताते हैं, यहां बहुत h के बारे में इंपॉर्टेंट है, पॉजिटिव है और वेरी स्मॉल है, बहुत छोटा, जैसे लाइक 0.1 या 0.001, पॉजिटिव यूनिट है, स्मॉल यूनिट है। अब देखो 3 से कुछ थोड़ा सा कम, 3 से थोड़ा सा कम। अभी हमने बोला कि लिमिट अभी अप्लाई नहीं होगी, पहले फंक्शन सॉल्व होगा। H tends to 0 का मतलब है h अभी 0 नहीं हुआ है। अगर h 0 मान लेंगे, भाई h अगर 0 मान लिया तो आप क्या करेंगे, 3 मान लेंगे, और 3 का फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, 0। हमने बोला कि किसी भी इंटीजर का फ्रैक्शन 0 मान लेते हैं, और यहाँ पर भी h अगर 0 मान लिया तो 3 का फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, 0। तो आप LHL RHL को बराबर कर दोगे, लिमिट एग्जिस्ट करा दोगे। तो अभी h 0 नहीं हुआ, तो सपोज मानते हैं कि h थोड़ा सा है, 3 से घटाएंगे तो लगभग 2.9 मान लो, क्या मान लेते हैं 2.9, क्योंकि 3 से थोड़ा छोटा है। इसका फ्रैक्शन अगर निकालोगे तो 2.9 से क्या है, 2.9 का इंटीजर घटाओगे तो 2.9 से जब आप 2 घटाओगे, क्योंकि इसका इंटीजर 2 आएगा, तो 0.9 आ जाएगा। क्या आ जाएगा, 0.9 आया। ध्यान दें यहाँ पे 0.9 आया। 0.9 कैसे आया होगा, यहाँ पे 1 माइनस h हमने कितना लिया है 0.1, यहाँ पे h कितना लिया है 0.1 लिया, तभी तो यहाँ पे 2.9 आया ना। तो देखो 1 माइनस h करेंगे तो 1 माइनस h करें तो 1 माइनस 1 माइनस 0.9 0.1, तो 0.1 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 0.9 आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आएगा इस चीज को limit h tends to 0 1 minus h, और यहां देखें अगर 3 में कुछ जोड़ दिया गया, 3 में कुछ जोड़ गया है, 3 से थोड़ा बड़ा होगा 3.1। अब 3.1 का फ्रैक्शन निकालेंगे तो 3.1 से 3.1 का इंटीजर घटा देंगे तो 3.1 से 3 घटाएंगे तो 0.1 आ जाएगा। यानी कि h क्या माना है हमने 0.1, वही आ गया। तो लिमिट h tends to 0 क्या आएगा, h।
जो हमने जोड़ा 0.1 जोड़ा था वही आ गया। इसका मतलब कभी भी आप 3.1 में यानी h जो जोड़ा गया वही आ गया। इस वीडियो का उद्देश्य है कि आप भले ही थोड़ा पढ़ें मगर क्वेश्चंस आपको समझ में आना चाहिए। मैंने देखा कि 1 to 1 जब भी बच्चों से डिस्कस करते हैं तो इन सारे क्वेश्चंस पर डरे रहते हैं, बुक्स उतना ज़्यादा हेल्प नहीं कर पाती है। तो दोबारा एक और क्वेश्चंस कंसीडर करें जिससे कि मोर क्लियर हो, एकदम से आपको समझ में आए, आप फटाफट क्वेश्चंस को बुक्स के लगा पाएँ, वो डेयर खत्म हो जाए। चलिए देखते हैं, इतना पार्ट हमने डिस्कस किया था कि LHL का मतलब क्या है, RHL का मतलब क्या है। लिमिट यहाँ पे x tends to 2 ली गई है, वहाँ पे लिमिट x tends to 3 ली गई थी। तो देखो LHL क्या फंक्शन में वहाँ पर 3 माइनस h रखा गया था, यहाँ 2 माइनस h रखेंगे। अगर 1 होती तो क्या रखते हैं 1 माइनस h। अगर k होती, जैसे सपोज अगर यहाँ पर लिमिट x tends to k और Fraction Part of x होता, बोल देता कि भाई k देखो z है, तो आप जान ही रहे होंगे LHL के लिए क्या करते हैं, h tends to 0 fraction part of k minus h। मतलब कोई भी इंटीजर अगर होता तो भी आपको यही करना पड़ता। और लिमिट h tends to 0, अब बोलिए आप, अब बोल आपको आ रहा होगा कि k plus h, k की जगह आप क्या कर सकते हैं 3 4 5 कोई भी इंटीजर जनरल ले सकते हैं, ठीक। अब हमने बताया था h बहुत छोटा है, सपोज बहुत छोटा है तो 2 से कुछ घटेगा तो 1.9 लगभग आएगा, होगा कि नहीं। 2 से थोड़ा घटाया गया तो थोड़ा सा घटा दिया तो 1.9 आया। अब 1.9 का फ्रैक्शन आप इवेल्युएट करिए तो 1.9 से उसके इंटीजर पार्ट को हम लोग घटाएंगे तो 1.9 से हम लोग क्या 1 घटा देंगे तो 0.9 आया। क्या आया? 0.9। तो देखो 0.9 कैसे आया होगा, जब आपने क्या किया होगा 1 से h घटाया होगा, क्योंकि h को हमने कितना लिया यहाँ पे 2 से जब हमने h घटाया है तो 2 से जब 0.1 घटाया होगा तभी तो 1.9 आया होगा। तो 2 से हम 1 से h घटाएं, 1 से 0.1 घटा दें तो कितना 0.9 आएगा। यानी इसको लिख सकते हैं limit h tends to 0 1 minus h। अब देखो वहां पर भी हमने 1 माइनस h लिखा था, तो अगर यहाँ पे 2 माइनस h तो भी इसको 1 माइनस h लिखा गया, 3 माइनस h को भी क्या 1 माइनस h लिखा गया। यहां पर भी क्या लिखेंगे हम लोग, लिमिट h tends to 0, इसको भी हम लोग 1 माइनस h ही लिखेंगे। ये बात समझे, चाहे 4 पे लिमिट लगाएं चाहे 5 पे लगाएं, इस टाइप की पैटर्न को हम लोग 1 माइनस एच कंसीडर करेंगे। अब देखिए यहाँ 2.1 आया, क्या आया 2.1, कुछ जोड़ा गया है। अब इसका फ्रैक्शन निकालेंगे तो 2.1 से 2.1 का फ्रैक्शन इंटीजर पार्ट घटाया तो 2.1 से 2 घटाया, कितना आ गया 0.1। 0.1 कैसे आया होगा, देखो जो हमने जोड़ा है, यानी जोड़ा क्या h, तो वही आ गया। तो लिमिट h tends to यहाँ क्या आएगा h आ जाएगा। ऐसे यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, बोलो भाई h आ जाएगा। तो जब ये बात k minus H को 1 माइनस h और k plus h को h लिखता है तो आपको समझ नहीं आता है। तो अब ये ध्यान रखें कि 2 पे अप्लाई करिए, एक बार आप 4 पे अप्लाई करो, 4 पर अप्लाई करो, यही स्टेप बनेंगे। तो देखिए लिमिट लगाएंगे तो क्या आ जाएगा 1, यहाँ लिमिट लगाएंगे 0, तो यहाँ पर भी लिमिट लगाएंगे क्या आएगा 1, और यहाँ लिमिट लगाएंगे 0। तो चाहे k पे लगाएं, चाहे 4 पे लगाएं, तो 3 पे लगाएं, 10 पे लगाएं, आंसर आपको सिमिलर मिलेगा। तो एक क्वेश्चन लगा लें, इतना समझ लें, सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे। मुझे लगता है इस टाइप के कॉन्सेप्ट से इस टाइप का क्वेश्चंस आप लगा ले जाएंगे। आगे एक और देखते हैं, इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है, कैसे इंटीग्रेशन करते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। डेफिनेट इंटीग्रेशन अगर करना हो 0 से लेकर 3 तक Fraction Part of X का डेफिनेट इंटीग्रेशन करना हो तो कैसे करेंगे, और नेक्स्ट स्टेप में हम लोग देखेंगे। तो सोल्यूशन पे ध्यान दें। Fraction Part of X का फॉर्मूला आपको याद होगा, जैसा एक्सप्लेन किया गया, ये फॉर्मूला बहुत काम का है। Fraction Part of X की जगह हमने x minus greatest integer x रख दिया, अभी कुछ भी नहीं किया, बस फॉर्मूले को रखा है। देखिए ध्यान दिए, यहाँ पे फॉर्मूला रख दिया। अब हमें पता है कि कभी भी प्लस या माइनस कभी भी किसी फंक्शन में होता है तो इंटीग्रेशन डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। डिस्ट्रीब्यूट करने का मतलब है कि इस पार्ट का इंटीग्रेशन अलग कर रहे हैं, क्योंकि सिंपल X है, X का इंटीग्रेशन अलग कर लेंगे। Minus times 0 to 3 same limit पे इंटीजर, ग्रेटेस्ट इंटीजर या इंटीजर बोले, इसका इंटीग्रेशन हमें अलग करना है। तो देखो ये इसको हमने I1 मान लिया, इसको I2 मान लिया, दो अलग अलग पार्ट मान लिए। अब I1 0 to 3 x dx by, सबसे बेसिक स्टेप है कि x का इंटीग्रेशन 0 to 3 निकालना है। चलिए खैर आप निकाल देते हैं। X का integration x square by 2 0 to 3, upper limit को पहले रखेंगे तो x के स्थान पर 3 रखा तो 9/2 आ गया, और 0 रखा 0, तो आंसर ये आ गया 9/2, यानी I1 की वैल्यू 9/2 आ चुकी है। I2 की वैल्यू आपके सामने कैलकुलेट करते हैं। अगर आपने हमारे लास्ट वाले वीडियो को, ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले वीडियो को नहीं देखा है तो एक बार फिर से आपको मौका देते हैं कि इंटीग्रेशन किसी भी इंटीजर फंक्शन का होता है तो कैसे करते हैं। अब यहां देखिए 0 to 3 greatest integer x dx का इंटीग्रेशन करना है तो कोई भी ऐसा फॉर्मूला नहीं है। अगर आपको लग रहा होगा कोई बुक्स में ऐसा फॉर्मूला होगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर का फॉर्मूला होगा, मॉडुलस का फॉर्मूला होगा, Fraction Part of X का फॉर्मूला होगा, भूल जाइए, इनके फॉर्मूले नहीं है, इनका है कॉन्सेप्ट। देखो हम लोग क्या करते हैं कि इंटीजर पार्ट है, इंटीजर फंक्शन का इंटीजर पार्ट निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, ब्रेक कर देंगे इंटीजर वैल्यूज पर। कहने का मतलब 0 से लेके, अब 0 से लेके 3, 0 to 3 को हम लोग कितने पार्ट में ब्रेक करेंगे, 0 to 1, फिर 1 to 2, फिर 2 to 3, तीन पार्ट में हम लोग बारी बारी से ब्रेक करते जाएंगे। तो 0 to 1 आया और Fraction Part of X अभी ऐसे रखते हैं, बाद में देखेंगे। फिर देखो क्या आया, 1 to 2 fraction part of x dx। फिर हम लोग क्या करेंगे, 2 to 3 fraction part of x dx। अगर आप थोड़ा सा भी कंफ्यूज हैं तो एक हम आपको प्रॉपर्टी यहाँ बताते हैं कि a to b f x d x का इंटीग्रेशन करना हो, अगर उसको ब्रेक करते हैं, अगर हमें ब्रेक करने की जरूरत पड़े तो हम कर सकते हैं a to c f x d x, फिर जहां पे हमने ब्रेक किया है उसी को जोड़ देंगे सी से, और कहां तक जाना है हमें, कहां तक, बी तक। अब इसको दो पार्ट में ब्रेक करें या चार पार्ट में ब्रेक करें या एन पार्ट में ब्रेक करें, ये प्रॉपर्टी की वजह से हमने वहां पर एक पार्ट को तीन पार्ट में ब्रेक किया, ठीक है। अब देखो 0 से लेके 1 तक आप ध्यान दें, इंटीजर वैल्यू निकालनी है 0 से लेके 1 तक। कहने का मतलब 0.5 रहा होगा, 0.1 रहा होगा, इन वैल्यूज के बीच में 0.1, 0.2, 0.3 वैल्यूज ऐसे रही होंगी। तो आप 0.1 का इंटीजर पार्ट अगर निकालते हैं तो 0 होगा, और 0.5 का भी इंटीजर पार्ट निकालेंगे तो क्या होगा, 0 होगा, और 0.9 का भी इंटीजर पार्ट निकालेंगे तो 0 होगा। तो इस पार्ट का इंटीग्रेशन अगर करना है 0 to 1, तो यहाँ पर इस दायरे में, यानी इन x के लिए, क्योंकि जब भी लिमिट कंसिडर करते हैं तो वो x की वैल्यूज होती हैं, इन x की वैल्यूज के लिए इंटीजर वैल्यू क्या है, 0, तो इसका इंटीग्रेशन क्या आ गया, 0। इस पार्ट का तो इंटीग्रेशन 0 आ गया। अब देखिए जब हम इस वाले पार्ट को देख रहे हैं, एरो बना रहे हैं, तो आप ध्यान रखें कि इस वाले पार्ट को हम फोकस कर रहे हैं। अब वैल्यू 1 और 2 के बीच में रखी गई है, ध्यान दो, थोड़ा सा आप दिमाग पे प्रेशर डालो कि 1 और 2 के बीच वैल्यू हमेशा कैसी होगी, 1.1, 1.2, 1.3, 1.5। इन सारी वैल्यूज का इंटीजर अगर निकालेंगे, यानी इंटीजर पार्ट निकालेंगे, तो 1.1 का इंटीजर पार्ट आपको पता होगा 1 होगा, 1.5 का इंटीजर पार्ट बोलो भाई 1.5 का 1 होगा, और 1.9 का भी क्या होगा, 1 होगा। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो देखिए 1.9 का इंटीजर पार्ट निकालेंगे तो ये 1 ही इसकी इंटीजर पार्ट है। अगर 1.2 का निकालेंगे तो 1 से लेकर 2 तक इस इंटीजर वैल्यू कितनी हुई, 1। अब आपको पता होगा कि 1 का इंटीग्रेशन x होता है और x 1 और 2 से भी, तो 2 पहले रखेंगे और 2 माइनस 1, तो इसकी वैल्यू आई 1। तो देखो इसका आंसर अभी आया 0 और इसका आंसर कितना आया 1। अब इसका आंसर और निकाल लेते हैं, तो फटाफट आप 2 और 3 के बीच में इवेल्युएट करो। 2 और 3 के बीच में कोई वैल्यू का इंटीजर निकालेंगे, 2.3, 2.5, 2.9, इन सबका इंटीजर पार्ट क्या आएगा, 2 आएगा। अब हम यहाँ 2 का इंटीग्रेशन 2x होगा, तो x का इंटीग्रेशन निकाल दें, वैल्यू निकाल दें, तो 3 देखो 2 और 3 माइनस 2, तो 3 माइनस 2 1 इंटू 2 2 हो गया, तो इसकी वैल्यू क्या आई 2। तो 0 प्लस 1 1 और 1 प्लस 2 3, तो I2 की वैल्यू कितनी आ गई, 3। अब आपके सामने हम कैलकुलेट कर देते हैं, 9/2 माइनस 3 बाई LCM लो, 9 माइनस 6 बाई 2, तो क्या 3/2। आंसर हमारा 3/2 आ गया, आंसर आ गया, मैच कर लें। मुझे लगता है कि अगर आप लास्ट तक गए होंगे तो बहुत कॉन्फिडेंस आपको दिया होगा इस टॉपिक ने। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट थी, बेसिक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुए, तो भाई थोड़ी बहुत मेरी बड़ाई कर दो। बड़ाई का मतलब है MaaRula Classes को अप्रिशिएट कर सकते हैं, आपके पास बहुत सारे तरीके हैं। और आपकी डिमांड क्या है, क्योंकि हम बिल्कुल क्रिटिकल फेज में चल रहे हैं। ये जो समय है, ये समय बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि आपकी दिशा को चेंज कर दे, हो सकता है कि अगला साल आपका बहुत ज़्यादा अचीवमेंट में परिवर्तित हो जाए। बस एक हिट करना है और एक क्लिक, दिमाग पर अगर आप एक बार भी क्लिक हो गया, इंटरेस्ट डेवलप हो गया, तो इंटरेस्ट डेवलप करें। अभी भी अभी भी अभी भी मैं बोल रहा हूँ बार बार कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। 3 महीने अगर आपके पास हैं, अगर मन से आप लग जाते हैं, जुनून से लग जाते हैं, कहीं पर पढ़िए। जरूर नहीं कि आप मेरी बात को फॉलो करें, बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छी चीज़ें हैं और बहुत सारे मटेरियल हैं, बट आपको ध्यान देना है कि किसको फॉलो करना है। अच्छे से फॉलो करिए, अच्छे से पढ़िए, 3 महीने में आप बहुत शानदार कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो किस पर बनाएं, किस फंक्शन पे लें, ये फंक्शंस के अलग हमने वीडियो बनाए हैं। अगर आपको लगता है कोई स्पेशल फंक्शंस आपके दिमाग में है, फटाफट हमारे पास भेजिए, हम लोग जरूर बनाएंगे। Thank you. नए फंक्शन के साथ, नए जोश के साथ मिलेंगे।